चक्रव्यूह के बारे में थोड़ी रिसर्च की और पता लगा कि चक्रव्यूह का एक दूसरा नाम होता है पद्मव्यूह, मतलब लोटस फॉर्मेशन। तो जो चक्रव्यूह होता है स्पीकर सर, वो लोटस के शेप में होता है, कमल के फूल के शेप में होता है। 21वीं सदी में सर एक नया चक्रव्यूह तैयार हुआ है। स्पीकर सर, वो भी लोटस की शेप में है सर, और उसका चिन्ह प्रधानमंत्री जी अपनी छाती पर लग के, लगा के चलते हैं। सर, जो अभिमन्यु के साथ किया गया था, जो अभिमन्यु को चक्रव्यूह में फंसाया गया था, वही हिंदुस्तान के साथ किया गया है। हिंदुस्तान के युवाओं के साथ, हिंदुस्तान के किसानों के साथ, हमारी माताओं बहनों के साथ, स्मॉल बिजनेसेस के साथ, मीडियम साइज बिजनेस के साथ। सर, अभिमन्यु को छह लोगों ने मारा था। उनके नाम द्रोणाचार्य, कर्णा, कृपाचार्य, कृतवर्मा, अश्वत्थामा और शकुनी। सर, आज भी चक्रव्यूह के बीच में छह लोग हैं। सर, चक्रव्यूह के बिल्कुल सेंटर में, चक्रव्यूह में हजारों लोग होते हैं सर, मगर उसके बिल्कुल सेंटर में छह लोग कंट्रोल करते हैं। तो जैसे उस टाइम छह लोग कंट्रोल करते थे, वैसे आज भी छह लोग कंट्रोल कर रहे हैं। चक्रव्यूह को नरेंद्र मोदी जी, अमित शाह जी, मोहन भागवत जी, अजीत डोभाल जी, अंबानी और अदानी जी कंट्रोल कर रहे हैं।
प्लीज माननीय सदस्य, प्लीज माननीय सदस्य, प्लीज एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, प्लीज नहीं।
सर, बोलने दीजिए।
तो आपने सुना Rahul Gandhi का यह भाषण जो उन्होंने बजट सत्र के दौरान दिया था। नमस्कार, मैं हूँ पंकज श्रीवास्तव और आप देख रहे हैं molitics का खास show raise your voice. Rahul Gandhi ने जो बयान दिया उससे भाजपा तिलमिला उठी, क्योंकि उन्होंने साफ-साफ नाम लिया। नाम किसका लिया? प्रधानमंत्री मोदी का, गृहमंत्री अमित शाह का, इसके अलावा राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल का, आरएसएस या उसके मुखिया मोहन भागवत का, और इसके अलावा अडानी और अंबानी का। इन छह लोगों की तुलना Rahul Gandhi ने महाभारत के उन छह महारथियों से की जिन्होंने चक्रव्यूह में घेर कर अभिमन्यु का वध किया था, अभिमन्यु की हत्या की थी जिन्होंने एक अनैतिक तरीके से। Rahul Gandhi उसी के साथ आज के हालात की तुलना कर रहे हैं और उनका मानना है कि देश इस चक्रव्यूह में फंसा हुआ है। जाहिर है बीजेपी को ये बात बिल्कुल रास नहीं आ रही है। इसका कुछ ना कुछ तो नतीजा आना ही था और हाल में यानी अभी-अभी एक खास खबर आई है और वो खबर क्या है आप खुद देख लीजिए। वो खबर ये है कि National Herald मामले में पूछताछ की योजना बना रही है ED. Rahul Gandhi ने पहले ही बता दिया था।
यानी National Herald का जो केस है जिसमें दो साल पहले Rahul Gandhi से 55 घंटे पूछताछ हुई थी, sonia gandhi से 40 घंटे पूछताछ हुई थी, वो अचानक फिर से उभर के सामने आ गया है। और ED यानी Enforcement Directorate, प्रवर्तन निदेशालय, जिसकी आजकल बहुत चर्चा है, वो जिसको चाहे जेल में डाल सकता है, क्योंकि Modi सरकार ने एक ऐसा कानून बना दिया है कि अगर उसे लगता है कि आप अपराधी हैं तो हैं, आपको जेल में वो रख सकता है। उसके पास कोई प्रमाण हो ना हो, आप लंबे समय तक जेल में रह सकते हैं, आपको जमानत भी नहीं मिलेगी। कुछ ऐसा कानून है और इसलिए तमाम विपक्षी नेताओं का यह आरोप है कि यह सरकार दरअसल ED के भरोसे चल रही है। और हमने देखा पिछले दिनों तमाम विपक्ष के नेताओं को किस तरीके से भारतीय जनता पार्टी में ले जाया गया या वो गए, उसके पीछे भी ED मानी जा रही है, क्योंकि उन नेताओं पर गजब आरोप थे। प्रधानमंत्री ने खुद कहा था कि सत्तर हजार करोड़ का घोटाला किया है अजित पवार ने, लेकिन इस भाषण के तीन दिन बाद सीधे-सीधे उनके हाथ में वित्त मंत्रालय सौंप दिया गया महाराष्ट्र का। अशोक चौहान, जिन्हें कहा गया था कि आदर्श घोटाला, यानी जो करगिल के शहीद हैं उनके परिजनों के लिए जो घर बनाए गए थे उसमें उन्होंने घोटाला किया, लेकिन वो भी भारतीय जनता पार्टी में गए, राज्यसभा में चले गए। इसके पीछे भी ED. बहरहाल हम यहां बात कर रहे हैं National Herald की। तो Rahul Gandhi से फिर पूछताछ करेगी, अचानक पूछताछ का सिलसिला, पूछताछ की खबरें आ गई सामने। लेकिन अजब बात यह है कि Rahul Gandhi ने खुद कुछ दिन पहले यह बात बताई थी, देश को बताई थी। उन्होंने एक ट्वीट किया था जिसमें कहा था कि apparently two in one didn't like my चक्रव्यूह speech, ED insiders tell me a raid is being planned, waiting with open arms, chai and biscuit on me. यानी जो उनका चक्रव्यूह वाला भाषण था, Rahul Gandhi का कहना, उसमें से दो में से एक को पसंद नहीं आया। इशारा सीधे-सीधे प्रधानमंत्री Modi की ओर है। और उन्होंने कहा कि ED के इंसाइडर्स ने, यानी अंदर से उन्हें पता चला है कि उनसे फिर पूछताछ की तैयारी की जा रही है और वो खुली बाहों से इंतजार कर रहे हैं चाय और बिस्किट उनकी ओर से। Rahul Gandhi ने पहले भी कहा कि मेरे जो पूर्वज रहे हैं उन्होंने देश के लिए बहुत कुर्बानियां दी हैं, जेल गए हैं और वो भी जेल जाना चाहेंगे अगर कोई ऐसी स्थिति आती है। Rahul Gandhi की यही निर्भयता दरअसल सरकार के लिए परेशानी का सबब बनी हुई है। बहरहाल Rahul Gandhi ने फिर कह दिया। लेकिन आपको यहां बता दें कि आखिर ये National Herald का पूरा मामला क्या है। पहले तो जान लीजिए कि National Herald क्या है। National Herald वो अखबार है जिसने आजादी की लड़ाई में एक बड़ी भूमिका अदा की थी। उसकी स्थापना जवाहरलाल नेहरू ने की थी।
उस दौर में जब अखबारों में अंग्रेजों के खिलाफ कुछ लिखना बहुत मुश्किल था, national Herald आज़ादी के परवानों की आवाज़ बना हुआ था। खुद नेहरू जी छद्म नाम से, चाणक्य के छद्म नाम से उसमें लिखते थे और कई बार अपने खिलाफ भी लिख देते थे और इस बात का हमेशा ख्याल रखते थे कि इस देश का कोई भी नेता देवता न बने, सभी मनुष्य हैं और इसलिए कोई भी आलोचना से परे नहीं है। आज यकीन नहीं होता कि देश में ऐसे भी नेता थे, लेकिन ये हकीकत है। तो उसी National Herald की बाद में स्थिति अच्छी नहीं रही, आर्थिक संकट की वजह से वो चल नहीं पाया और पिछले 8-10 साल पहले, मेरा ख्याल है या शायद 15 साल पहले, उसका जो दैनिक प्रकाशन है वो उस तरह से नहीं हो पा रहा था। नतीजा हुआ कि उस संकट को हल करने के लिए Congress पार्टी ने National Herald को कुछ कर्ज दिया। अब समस्या है कि Congress पार्टी तो कोई आ, कंपनी है नहीं, तो एक कंपनी बनाई गई जिसका नाम है यंग इंडिया, और जो National Herald चलाती थी उसका नाम है AJL। तो AJL जो है, आ, मेरा ख्याल है एसोसिएटेड जर्नल लिमिटेड, इस तरह कुछ नाम है, आ, इसको हम चेक कर लेंगे। तो National Herald वो चलाती थी और National Herald के पास अखबार चलाने के साथ साथ अखबार से जुड़ी हुई ज़मीनें भी थी, जहां जहां उसके संस्करण थे, तो उसके पास ज़मीनें हैं। आरोप यह है कि ये जो कंपनी बनी यंग इंडिया, जिसमें Rahul Gandhi हैं, वो दरअसल National Herald और उसकी संपत्तियों को हड़प रहे हैं, क्योंकि उन्होंने, इस कंपनी ने कहा है कि हम इसका जो लोन है उसको चुकाएंगे, उसको हम लेंगे और उसके बदले National Herald ने अपनी संपत्ति उसके नाम की है। अब आरोप ये लग रहा है कि इस बहाने National Herald की संपत्तियां जो Rahul Gandhi हैं या sonia gandhi हैं वो हड़पना चाहते हैं, जबकि Congress का कहना है कि ये Congress के अपनी संपत्तियों के बीच एक तरह से एक, एक व्यवस्था की जा रही है और दोनों ही कंपनियां Congress से जुड़ी हैं। ये डील भी Congress द्वारा Congress के साथ ही हुई है। राहुल और sonia gandhi को इस डील से एक रुपए का भी मुनाफा नहीं हुआ, क्योंकि यंग इंडिया एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, यानी कोई भी संपत्ति Rahul Gandhi के नाम या sonia gandhi के नाम ट्रांसफर नहीं हुई, उन्हें कोई पैसा नहीं मिला। जो भी संपत्ति या स्थानांतरण है वो यंग इंडिया के नाम है और यंग इंडिया एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, यानी उसका कोई निजी इस्तेमाल संभव नहीं है। बहरहाल सरकार महाबली है, Enforcement Directorate महाबली है, वो कुछ भी कर सकता है, किसी को जेल में डाल सकता है। आपको याद होगा कुछ दिन पहले हेमंत सोरेन जो झारखंड के मुख्यमंत्री थे वो जेल में थे लंबे समय तक, और फिर कोई मामला ही नहीं बन पाया, उन्हें छोड़ना पड़ा। और अभी सत्रह महीने जेल में रहने के बाद मनीष सिसोदिया, जो दिल्ली के पहले उप मुख्यमंत्री हुआ करते थे, वो भी जमानत पर रिहा हुए, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट आजिज आ गया, उसने डांट लगाई ED को कि भाई आप मुकदमा क्यों नहीं चला रहे हैं, आपकी रुचि केवल जेल में रखने की है, आप मुकदमा चलाइए, लेकिन ED की रुचि वाकई जेल में रखने की नहीं, सिर्फ मुकदमा चलाने में है। और यही वजह है कि जो ED है उसका रिकॉर्ड इतना खराब है। पीएमएलए के तहत 10 सालों में उसने पांच हजार दो सौ सत्तानवे मामले दर्ज किए और सिर्फ 40 में दोष साबित हुआ। इसका मतलब समझते हैं, एक फीसदी भी दोष साबित नहीं हुआ। यानी अगर 100 लोगों को पकड़कर जेल में डाला जाए या उन पर मुकदमा किया जाए और एक के खिलाफ भी आप आरोप साबित न कर पाए, तो उससे लगता है कि जो टैक्स पेयर का पैसा है, क्योंकि हमारे आपके पैसे से ED काम करती है, तो हमारे आपके पैसे से जो काम कर रही है संस्था, उसका परफॉर्मेंस इतना खराब क्यों है? क्यों ऐसा होता है कि वो लगातार विपक्ष के नेताओं पर ही निशाना बनाती है और जो लोग भी भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन कर लेते हैं उनके केस बंद कर दिए जाते हैं? एक खतरनाक स्थिति है। Rahul Gandhi पूछताछ के लिए तैयार हैं, वो कह रहे हैं कि आइए हमसे पूछताछ करिए, लेकिन सवाल तो सरकार से यह है कि अगर Rahul Gandhi ने, sonia gandhi ने या यंग इंडिया कंपनी ने कोई गड़बड़ी की थी तो आपको 10 साल से या ग्यारहवां साल है, तीसरा कार्यकाल है, कार्रवाई करने से किसने रोका था? आप जब राजनीतिक रूप से फंसते हैं तो आप कार्रवाई करने लगते हैं। पिछली बार भी कुछ ऐसे ही मामले में Rahul Gandhi के खिलाफ कार्रवाई की गई, उनकी संसद सदस्यता गई जो सुप्रीम कोर्ट से रुकी, उनका घर ले लिया गया। नतीजा यह हुआ कि 2024 के Lok Sabha चुनाव में Modi ji ने बहुमत खो दिया है। लोकतंत्र में संस्थाओं का मजबूत रहना बेहद जरूरी है और विपक्ष को भी जनता की आवाज बने रहें, ये उन्हें अवसर मिलते रहना चाहिए। अगर विपक्ष पर बेजा कार्रवाई हुई तो फिर नतीजे गंभीर हो सकते हैं। बांग्लादेश में क्या हुआ हम सब देख रहे हैं। क्योंकि वहां विपक्ष को लगभग डिफंक्ट कर दिया गया था, उसका अस्तित्व ही समाप्त कर दिया गया था। लोगों का गुस्सा निकले इसका कोई जरिया नहीं रहा, तो लोग सड़क पर निकले और सड़क पर निकले तो सड़क छाप इरादे भी सामने आए। शेख हसीना को भागना पड़ा। भारत में ऐसा ना हो इसलिए जरूरी है कि लोकतंत्र और विपक्ष दोनों मजबूत रहें। रेज योर वॉइस। इस वीडियो में इतना ही। आपको अच्छा लगा हो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। molitics के साथ जुड़े रहें। नमस्कार।